Brought you by Candid.
Redness, irritation, sweat rash और फंगल इन्फेक्शन जैसे चार स्किन प्रॉब्लम्स का एक एक्सपर्ट सोल्यूशन। अब रहो अनस्टॉपेबल Candid Dusting Powder के साथ। डॉक्टर्स का सुझाया नंबर वन ब्रांड।
अब चलते हैं पंजाब। यहाँ पर Congress के एक बड़े नेता नेता अरेस्ट हुए। ड्रग्स का case है। नेताजी का नाम sukhpal singh khaira। Kapurthala जिले की भुलात विधानसभा से विधायक हैं। Jalalabad की पुलिस ने 28 सितंबर को उन्हें Chandigarh वाले बंगले पर छापा मारकर उठा लिया। उनके परिवार के एक सदस्य ने Khaira के Facebook अकाउंट से लाइव वीडियो बनाया। छापेमारी के दौरान वो पुलिस से बहस करते नजर आ रहे हैं, warrant मांग रहे हैं, गिरफ्तारी का कारण पूछ रहे हैं। अब case जानते हैं, उसके बाद राजनीतिक झगड़ा समझेंगे। मार्च 2015 का ये मामला फजिल्का के जलालाबाद में case के तौर पर सामने आया। धारा लगी थी Narcotic Drugs and Psychotropic Substances Act 1985, यानी NDPS Act. इस एक्ट को आपने बार बार आर्यन खान वाले case के समय सुना होगा, NDPS Act को। बहरहाल Khaira पर आरोप लगे कि उन्होंने ड्रग्स के पैसे से प्रॉपर्टी खरीदी। ये भी कि उन्होंने साल 2014 से 2020 के बीच खुद पर साढ़े छह करोड़ रुपए खर्च किए और ये खर्च चुनावी हलफनामे में दी गई जानकारी से मेल नहीं खाता था। अब जब Khaira के arrest का live video आया तो कुछ बातें और भी सुनाई दी। वीडियो में Khaira कहते सुनाई दे रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने इस case को रद्द कर दिया था। फिर डीसीपी अचरू राम शर्मा Khaira से कहते हैं कि इस साल के अप्रैल में एक और एसआईटी का गठन हुआ था और जांच में उनके खिलाफ ड्रग्स तस्करी के सबूत मिले हैं। सात आठ मिनट की बहस के बाद सुखपाल पुलिस वैन में बैठ जाते हैं और बैठने से पहले मुस्कुराकर कैमरों की तरफ देखते हैं। कहा जा रहा है कि वो Facebook लाइव के जरिए संदेश देना चाह रहे थे कि वो बेकसूर हैं और ये पॉलिटिकल वेंडेटा का case है। इस arrest के बाद नवजात इंडिया गठबंधन भी फेर में फंस गया है। Congress और आम आदमी पार्टी भिड़े पड़े हैं। live video में खुद Khaira पंजाब सरकार मुर्दाबाद के नारे लगा रहे हैं। इधर Congress के प्रदेश अध्यक्ष अमरिंदर सिंह वड़िंग ने भी एक्स पर बयान दिया। लिखा, sukhpal singh khaira जी की हालिया गिरफ्तारी से बदले की राजनीति की बू आती है, विपक्ष को डराने की कोशिश है, मुख्य मुद्दों मुद्दों से ध्यान भटकाने की पंजाब सरकार की चाल है। हम मजबूती से sukhpal khaira के साथ खड़े हैं, उस लड़ाई को आगे तक ले जाएंगे। Congress नेता प्रताप सिंह बाजवा भी मैदान में आए। दो दिन पहले उन्होंने एक बयान देकर पहले ही हल्ला काट रखा था कि आम आदमी पार्टी के 32 विधायक Congress के संपर्क में हैं और तब मुख्यमंत्री भगवंत मान ने जवाब दिया था कि आप चुनी हुई सरकार पलटना चाहते हैं। Congress ने पहले ही आपके मुख्यमंत्री बनने के सपने की भ्रूण हत्या कर दी थी। खैर, Khaira arrest हुए तो भाजपा को फिर मौका मिला। खबरों के मुताबिक बाजवा ने कहा कि सुबह छह बजे Punjab Police ने Khaira को उनके आवास से गिरफ्तार किया। मेरे भाइयों, दुख की बात यह है कि पुलिस के पास गिरफ्तारी का warrant नहीं था। बाजवा ने यह भी कहा कि पंजाब सरकार मेरे बयान का बदला Khaira से निकाल रही है। आम आदमी पार्टी की ओर से इसका जवाब भी आया। राज्यसभा सांसद सुशील गुप्त, उन्होंने कहा कि case तब दर्ज हुआ जब अकाली दल की सरकार थी और वो पहली बार Congress के राज में arrest हुए थे, लेकिन तब वो Congress से जुड़ गए और उन्हें राजनीतिक संरक्षण मिल गया।
Sukhpal Khaira ने अपना दल छोड़ के Congress को ज्वाइन किया और एक राजनीतिक संरक्षण उनको प्राप्त हो गया। उनके साथी को तो 10 साल की सजा हो गई, परंतु राजनीतिक संरक्षण के कारण उनको सजा नहीं हो पाई। अगर sukhpal khaira इतने दूध के धोए हुए थे तो अकाली दल ने उनके ऊपर मुकदमा क्यों दर्ज किया? Congress सरकार ने उनको गिरफ्तार क्यों किया?
ये तो बयानों की बात हुई, लेकिन राजनीतिक निहितार्थ क्या हैं जानते हैं पत्रकारों से।
पंजाब की राजनीति बड़े रोचक दौर में है। sukhpal khaira का की गिरफ्तारी हुई और उसके बाद जो बहुत सारी चीज़ें हैं वो आने लगी हैं। उसमें ये बात भी कहा गया, जो वहाँ के लीडर ऑफ अपोजिशन है बाजवा साहब, उन्होंने कहा कि, कि उन्होंने कहा था कि उनके संपर्क में कई सारे विधायक हैं। अब Khaira क्यों चुपते हैं आम आदमी पार्टी के को या फिर बीजेपी जो आम आदमी पार्टी सरकार है, भगवंत मान सरकार है पंजाब में, वो इसलिए क्योंकि लगातार अटैक करते रहते हैं और कई बार निजी हमले भी। अभी हाल फिलहाल में जो राघव चड्ढा की शादी हुई उसमें आ, किस तरह के तरीके की गाड़ियों में लेकर के आए, अब जो गेस्ट थे वो उनको लेकर के उन्होंने टिप्पणी की थी, जो उन्होंने अपनी रिंग दी परिणीति चोपड़ा को, उसकी कीमत क्या थी, उसको लेकर के भी Khaira ने सवाल पूछे। तो इस बात को लेकर निश्चित तौर पर कांग्रेसी भी जानते हैं कि sukhpal khaira काफ़ी ज़्यादा क्रिटिकल रहे हैं और कई बार निजी भी आरोप लगाते हैं, लेकिन आ, साथ ही साथ जो डायनामिक्स है आम आदमी पार्टी और Congress का, खासतौर पर जब इस, जिस समय इंडिया गठबंधन की चर्चा हो रही है उस समय साफ तौर पर नजर आ रहा है कि पंजाब में कहीं भी वो केमिस्ट्री फिट नहीं बैठ रही है। पंजाब के जो तमाम कांग्रेसी नेता हैं वो कुल मिलाकर बहुत ज़्यादा आक्रामक हैं, वो चाहे बाजवा हो, Khaira हो, और इसके बाद तो और भी स्थितियां जो हैं वो बदलने वाली हैं।
आम आदमी पार्टी और Congress के युवा नेता इस मामले को लेकर एक्स पर भी भिड़े हैं, एक दूसरे की ओर तीर तान रहे हैं, दाग भी रहे हैं और इससे इंडिया गठबंधन के पंजाब में भविष्य को लेकर भी अटकलें चल रही हैं।